आज की कक्षा में हम अपनी पुस्थक साहित्य सौरब का कहानी साहित्य का एक पाट व्यथा का सरगम पढ़ेंगे जैसा की नाम से ही द्रिष्टी गोचर है व्यथा अर्थात पीड़ा कष्ट और दुख से भरा हुआ यह पाट है प्रचाईता अमरित राय है जो प्रसिद्द लेखक हिंदी साहित्य के प्रसिद्द लेखक प्रेमचन जी के सुपूत्र है व्यथा का सरगम में लेखक ने विभाजन के समय की कहानी बताई है विभाजन अर्थात जब हमारा देश भागों में बटा था जहां विभाजन की घोशना के उपरांत फैली साम्प्रदाइक्टा के जहर के प्रभाव को लेखक दर्शाना चाहते हैं देश विभाजन के दोरां जो साम्प्रदाइक दंगे हुए एवं उससे जो असुरक्षा और देहशत का वातावरन बना इसी भायानक स्थिती के कारण लोगों को पहली बार यह एहसास हुआ कि अब अपना घर समाज देश छोड़कर जाना ही पड़ेगा जैसे जैसे समय बीतता गया भाय का वातावरन और अधिक कहराता गया मौत का डर लोगों में इतना बढ़ गया कि हिंदू, मुसल्मान और सिख सभी को अपनी जगह, अपनी जमीन छोड़कर भागने पर मजबूर होना पड़ा स्थिती इतनी विशम रही होगी, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि विबाजन के परिणाम स्वरूप, एक करोड़ बीस लाक लोग विस्थापित किये गए, करीब दस लाक लोग मारे गए लगबग 75,000 औरतों को दूसरे धर्म के लोगों द्वारा अपहरित किया गया, भगा ले जाया गया हजारों परिवार तुकडे तुकडे हो गए, खरों को जलाया गया और गावों को उजार दिया गया देश विभाजन के समय चारों उर भयावह विशाक्त वातावरन बहुत ही खतरनाक था मनुष्य मानव वृत्ती को भूलकर पशु वृत्ती पर उतर आया था इसी दम तोड़ती मानवता का यथात परक्चित्रन अमृत राय जी ने व्यथा का सरगम में किया है और इस नकारात्मक स्थित्य में एक नारी की सकारात्मक चित्रित किया गया है पाठ पढ़ लेते हैं व्यथा का सरगम आज अमावस की रात है गहरी काली नीरव निस्तब्त केवल दूर पर कुत्तों के भूकने की आवाज और कुछ कीदड़ों की आवाज मनुष्य की आवाज तो गाने की एकाद कड़ी के रूप में कभी कभी सुनाई पर जाती है किसी रिक्षे वाले के किसी रोमैंटिक फिल्मी गाने की एक कड़ी वरना सननाटा माहौल बहुत ही उदास है मनुष्य की आवाजें बहुत कम सुनने मिलती हैं दूर से कहीं से बच्चते किसी गाने की हलकी ध्वनी है पास के ही किसी घर से शेहनाई का व्याकुल स्वर आ रहा है शेहनाई भी अजब बाजा है जो दुख सुख दोनों में समान रूप से आदमी का साथ देता है शेहनाई के बारे में यह कह सकते हैं कि यह बाजा सुख में जब किसी की शादी विवाह हो रहा है तब भी बच्चता है और किसी के निधन पर भी उसे शुरद्धामजली देने के लिए शेहनाई के स्वर उदास्वर गूंजते हैं आज न जाने क्यों सुरेश्वर मगर आप उसे क्या जाने आपने शायद कभी उसे बीन बजाते नहीं सुना जब वह आख बंद करके बीन के तारों पर अपनी उंगलियां दोड़ाने लगता है तो विश्वास ही नहीं होता कि यह सुरेश्वर जो सामने बैटा है उसकी अभी उठान पर की उम्र है उसने अभी कुल तीस बसंत देखे हैं कहानी के प्रमुक पात्र सुरेश्वर की बात की जा रही है उसकी उम्र तीस वर्ष है और वह बाजा बजा रहा है बीन बजा रहा है उसके स्वरों से प्रवाहित होने वाली व्यता कि उस सरिता में जिसने भी एक बार नहाया उसका रोम रोम जैसे काप उठा और उसे लगा मानू अनेक पतज़ड और शिशिर बजाने वाले की अस्ती और मज्जा में जाकर बस गए हूँ सुरेश्वर के बाजे से निकलने वाले स्वर इतने दुखी और व्यतित हैं कि ऐसा प्रतीत होता है कि उसने अनेक पतज़ड और शिशिर देखे हैं यह दोनों ही मौसम बहुत ही उदास करने वाले मौसम हैं क्योंकि एक में पत्ते ज़ड जाते हैं और दूसरे में हर्याली सूख सी जाती है उसके स्वर में इतनी नितांतता अकेलेपन का पुठ्था सुरेश्वर रेलवे के एक आफिस में क्लर्क है प्रेलों की गड़ गड़ाहट और फाइलों की ठकान को अपने बीन के स्वरों में बांद कर उसने उन्हें नया ही रूप दे दिया है दिन भर की दौर धूप के बाद रात की यही शान्ती रात को यही उसकी शान्ती का निरज़र है यही उसका सहारा है कवच है मानो यह नहो तो दफ्थर की फाइलें उसे खा जाएंगी रात को अपना कमरा बंद करके जिससे पड़ोसियों की नींद न खराब हो वह अक्सर बड़ी देर तक बजाता रहता है रात को इन घड़ियों का एकांत उसे बहुत प्रिय है वह चाहता है कि जल्दी ही सो जाए जिसमें दूसरे रोज तक अपनी बीन में खोया रहता है और समझता रहता है कि किसी बिंदू पर पहुँचकर घड़ी की सुईया अचल हो गई है हमारी कहानी के नायक के बारे में बताया गया है कि रेलवे की आफिस में कलर्क है यह स्चोचनिय है कि कलर्क की जिंदगी घड़ी की सुईयों के अनुसार चलती रहती है बहुत अधिक कार्य और बहुत अधिक नित्यकान पता वही उबाव जीवन वही निरंतर कार्य इन सबसे छुटकारा पाने के लिए अपने मन को भहलाने के लिए सुरेश्वर शेहनाई बजाता था और कहीं उसकी जो जिंदगी अचल थी उसमें रंग भरने की कोशिश करता था सो आज न जाने क्यों सुरेश्वर का मन उदास है शेहनाई का वह पतलासवर खंजर की तरह उसके दिल के अंदर उतरता जला जा रहा है एक अजीब सी वेदना एक अजीब सा दर्द उसे अपने अंदर समो रहा है उसकी बीन आज खामोश है आज तो वह बस सुन रहा है शेहनाई के स्वर की वह बंकिम कटार उसके अंदर उतरती ही चली जा रही है सुरेश्वर जानना चाहता है कि अपने उतार और चड़ाव में वह उससे क्या कहना चाहती है पीडा की वह कौन सी अतल गहराई है जिसे छू लेने का उसने संकल्प किया अगला प्रिष्ट देखते हैं शेहनाई का स्वर उसके गहरे से गहरे मन में एक अत्यंत सुंदरी पावर्थ्य युवती का आकार ग्रहन कर रहा है यह युवती किसी कुरूर दैत्य द्वारा शापित है उसका सक्खा खो गया है उसके परिजनों ने उसे छोड़ दिया है और उसे अकेले ही अपनी रथाओं का परवत ढूना है उसकी मुख श्री तुहिंसनात मटर के फूल के समान है उसके कपडे हिम के सुरुदृष धवल है पर उसकी मुख मुत्रा को जैसे किसी गहरी उदासी का धूँआ लग गया हो सुरेश्व शेहनाई के स्वर में एक यूवती को याद करते हुए उसकी स्मृती में खोया हुआ है वह बहुत ही अकेली और दुखी यूवती है और उसके चहरे पर उदासी पसरी हुई है शेहनाई के स्वर को इस मानव चित्र में बदल कर सुरेश्वर उसी को देखता हुआ खोया सा ठगा सा बैठा था हठात जैसे किसी ने उसके कंधे पकड़ कर उसे जंजोड़ा और होश में ला दिया और तब उसे पता चला कि वह अपने आपको चल रहा था जो मानव चित्र उसकी आँखों के आगे आ रहा है वह शेहनाई के स्वर का चित्र नहीं है मास मज्जा की एक वास्तविक तरुनी का चित्र है जिसे उसने आज ही शर्नार्थियों की गाड़ी से उतरते देखा है वह हजारा जिले की एक सीमान्त देशिय हिंदू पठान तरुनी का चित्र है जब शेहनाई ने किसी भयानक तर्द को अपने स्वरों में बांधने की कोशिश की तो वह व्यता सुन्द्री आप से आप उसकी आँखों के आगे आ गई समुत्र के फेन से निकली हुई वीनस के समान सुरेश्वर के स्मृतियों में शेहनाई के स्वर के बजाए अब वास्तविक तरुनी का एक चित्र उभर आया उसने आज इस स्ट्री को विस्थापित हुए शर्णार्तियों की गाड़ी से उतरते हुए देखा वह हजारा जिले की हिंदू पठान स्ट्री थी उसकी आँखों में बहुत व्यता थी हाँ सच्मुच वीनस उर्वसी तक्ष शिला की सुंद्री सरो के पेड की सी सुघड लंबाई स्वस्त योवन से भरपूर छर हरा शरीर सी मांत के कागजी बादाम जैसी ही आँखें चंदन सा गौर सुसंस्कृत मुख मंडल लंबी सी वेणी मगर सबके उपर अंग राग के स्थान पर उदासी का एक गहरा लेप जो चहरे के भाव को आमूल बदल देता है उसे देखकर कोई उन्चरंकल भाव जैसे पास पर भी नहीं मार सकता मगर उसके साथ ही साथ पूरे वक्त जैसे कोई भीतर बैठा एक बड़ी तकलीफ देई कड़ी गुनगुनाता रहता है सुरेश्वर की स्मृति में वह तरुनी बस सी गई है वह उसकी सुन्दरता का वर्णन बहुत सुन्दर शब्तों में उसके मुख मंडल का बखान उसकी लंबी सी वेनी अर्थात चोटी का बखान परंतु उसके चहरे पर जो उदासी के भाव है वह उसे परिशान करते है अगला परिछे देखते है सुरेश्वर ने आज ही तो उनके रहने की जगह देखी धन्य भाग जो दूसरा महायुद्ध हुआ वर्ना न लडाई होती न मिलटरी की बारके वनती और आज मनुष्य की पशुता से भाग कर शरण मांगने वालों को टिकने का कहीं कोई ठिकाना होता सुरेश्वर दुख में भी सुख की कल्पना करते हुए मनुष्य की अच्छाईयों का प्रती यह मिलटरी की बैरिके थी जहां पर बड़ी संख्या में शर्नार्थी आकर रहे थे शर्नार्थीों को ये बनी बनाई बारके यो मिल गई गोया इनी के लिए बनाई गई हो गोया उर्दू शब्त है जैसे इनी के लिए बनाई गई हो इनी बारकों में अपने घर बार, खेती किसानी, दुकानदारी से उखड़े हुए लोग अपना सारा सामान लिये दिये पड़े थे तीन के बड़े बक्स, मन्जोले बक्स, छोटे बक्स, खाटों के पाए पाटियां सुतली आबाद, सब अलग अलग मोड कर रखी हुई चटाईयां एकाद बाल्टी, लोटा, थाली, कनस्तर, किसी किसी के पास अपना हुक्का भी यही उनकी सारी गिरस्ती थी इसी गिरस्ती के गिरे बंदे वे इस नई दुनिया में अपने लिए जगेह बना रहे थे देखिए हम और आप इस आजाद स्वतंत्र भारत की संतान हैं हमारे पूर्वजों ने बहुत कठिन, बहुत कष्ट प्रद समय देखा है जब विभाजन हुआ था तो शर्नार्थियों को अपने घरों से, अपने खेतों से, अपने जमीनों से विस्थापित कर दिया गया रातोर रात उन्हें मार भगाया गया, वह अपने साथ जो भी अपनी जमा पूंजी ला सकते थे वह उठा लाए, कल्पना कीजिए अगर कोई आपको आज कहे कि यह घर आपका नहीं, यह जमीन आपकी नहीं और आपको तुरंट इसे खाली कर देना है, तो जो पीड़ा, जो गश्ट, क्योंकि आपको तो अपने कीमती सामान बांधने का भी समय नहीं मिलेगा आपको कोई समय नहीं देगा कि आप अपनी ग्रहस्ती को बांधिये और उसे अपने साथ लेकर चलिये बस आपको अपना घर बार अपनी जीवन, अपनी जमीन बिना कुछ सोचे छोड़ कर भागना पड़ेगा एक नए देश जहां कुछ भी आपका नहीं है हर चीज तूसरों की है और आप सिर्फ यहां पर अपने प्राण बचाने के लिए शरणार्थी के रूप में पैरकों में रहेंगे क्योंकि आपके पास तो घर भी नहीं है इस कठिन परिस्तिती की हम कलपना भी नहीं कर सकते जो हमारे पूर्वजों ने भुकता है उन्होंने यह दर्द साहा है आगे पाट पड़ते हैं पीविया कुए से पानी ला रही थी या रोटी पका रही थी और बच्चे धूल से सने कुछ सहमे सहमे से खेल रहे थे लोहता की खाक का मिलान हजारा की खाक से करके यह पता लगा रहे थे कि पश्चता के की टाणू कहां ज़्यादा है और अपने जहन से उन दरावनी शक्लों को निकालने की कोशिश कर रहे थे देखे नया देश था नईस परिस्तिती थी कभी कल्पना भी नहीं की थी पीवियां अपने घर के कारेों में व्यस्त थी बच्चे दरे से थूल में सने यहां वहां खेल रहे थे और हजारा से लोटे हुए शर्णार्थी सोच रहे थे कि जहां से आएं हैं वहां के मनुश्यों में पशु के कीडे पशुत्व अधिक था जिन डरावनी शकलों को वह देख कर आए थे जिन से उन्हें भय लगता है वहां उनके मन में तैर रही थी अगले पन्ने पर चलते हैं उन्होंने उनकी नादान जिन्दगी को भी चारों तरफ से डर की रस्यों से कस दिया था कल तक हस्ते खेलते हसी खुशी एक साथ त्योहार मनाते इन शरार्थियों को ये पता नहीं था कि कल उनके जीवन में इतना बड़ा इतना दुखत इतना कठिन परिवर्थन आने वाला है वह तो रात को खुशी खुशी सोए होंगे परन्तु सुबह उनकी जीवन में बहुत बड़ा परिवर्थन आया और उन्हें विस्थापित कर दिया गया शन भर में उनकी जमीन उनसे छीन ली गई यहीं इसी दुनिया में उस शाम को सुरेश्वर ने उस व्यथा सुन्दरी को हलके हलके रोटी सेखते देखा था यहां से कथा में एक नया पात्र जो अब तक सिर्फ सुरेश्वर की स्मृतियों में था वह व्यथा सुन्दरी जो की हजारा से विस्तापित होकर माफ कीजेगा हजारा विस्तापित होकर आई थी वह चूले पर रोटी सेखते हुए दिखी और नायक के मन में उसकी स्मृति में घर कर गई इसी पात्र को हम आगे पड़ेंगे अगली कक्षा में आज का समय यहीं समाप्त होता है थन्दर